अलीगढ़ जिला मुख्यालय पर बीजेपी का कांग्रेस के विरोध में चल रहा है विरोध प्रदर्शन। राफेल मुद्दे को लेकर कांग्रेस पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी पर झूठ बोलकर गुमराह करने का लगाया आरोप, जनता को किया गया गुमराह, न्यायालय का किया गया दुरुपयोग। प्रदर्शन के दौरान बीजेपी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं द्वारा साइलेंस जॉन जिलाधिकारी कक्ष और परिसर में जमकर की गई नारेबाजी। महानगर अध्यक्ष विवेक सारस्वत समेत दर्जनों कार्यकर्ताओं ने लगाए नरेंद्र मोदी मुरादाबाद के नारे। जिलाधिकारी की गाड़ी के आगे खड़े होकर करते रहे प्रदर्शन। दरअसल राफेल खरीद समझौते के मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष लोकसभा सदस्य श्री राहुल गांधी ने बेबुनियाद निराधार प्रश्न खड़ा करके उसे दुष्प्रचार कर देश की जनता को गुमराह करने का कार्य किया है। इस मामले पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय में चार याचिका दाखिल की गई। इन याचिकाओं में निर्णय प्रक्रिया, कीमत तथा ऑफसेट पार्टनर को लेकर थ्री विषय प्रमुखता से उठाए गए थे। गत चौदह दिसंबर को माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने सभी याचिकाओं पर सुनवाई के दौरान इस पूरी प्रक्रिया को पारदर्शी एवं नियमों के अनुरूप पाया। इस निर्णय ने यह संदेश भी दिया है कि राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े विषयों को सिर्फ संदेश और भ्रामक समाचारों के आधार पर न्यायालय के मंच का उपयोग नहीं किया जा सकता। न्यायालय ने यह भी स्पष्ट किया है कि समझौते पर लोगों की निजी धारणा क्या है, यह ज्यादा मायने नहीं रखता है। यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि सेना के महत्वपूर्ण जरूरत को हिला हवाली करके लटकाने वाली कांग्रेस और उसके अध्यक्ष इस पर बेबुनियाद दुष्प्रचार कर रहे हैं। न्यायालय के निर्णय के बाद यह साबित हो चुका है कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी द्वारा इस मामले को सिर
हम सो हम सब लोगों ने इसलिए ज्ञापन दिया है कि कांग्रेस पार्टी ने जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री पर आरोप लगाया है, वो आरोप सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। इसके बावजूद भी वो अपने झूठ से बाजे नहीं आ रहे हैं और उन्होंने प्रधानमंत्री नहीं पूरे भारत के देश का अपमान किया है और वो देश से राहुल गांधी माफी मांगे।
किसको दिया ज्ञापन?
ज्ञापन माननीय जिलाधिकारी महोदय को राष्ट्रपति महोदय के नाम दिया गया है।
क्या मांग की है?
हमने मांग की है कि राहुल गांधी सदन से इस्तीफा दें और और भारत की जनता से माफी मांगे। उन्होंने सवा सौ करोड़ देशवासियों के दिलों पर आहत पहुंची है। उन्होंने प्रधानमंत्री के बारे में जो असभ्य टिप्पणी की है,
अच्छा, मोदी जी को मुर्दाबाद के नारे लगाए भाजपाइयों ने,
बिल्कुल नहीं लगाए,
राहुल गांधी जिंदाबाद के नारे लगाए।
बिल्कुल नहीं, गलत।
अच्छा ये बताइए, भाजपा दो गुटों में कैसी बटी नजर आई?
बिल्कुल भी नहीं, नहीं भारतीय जनता पार्टी जिला द्वारा अलग ज्ञापन दिया गया है, भारतीय जनता पार्टी महानगर द्वारा अलग ज्ञापन दिया गया है। दो गुटों में नहीं है, अलग अलग ज्ञापन दिया गया है।
अच्छा, साइलेंट जोन में नारेबाजी भी की भाजपा कार्यकर्ताओं ने,
कोई नारेबाजी नहीं है।
नहीं, प्रदर्शन था, प्रदर्शन में ऐसा कोई
सर, जिस हिसाब से नारेबाजी कर रहे हैं तो आप क्या कार्रवाई करेंगे?
क्या कार्रवाई करेंगे सर? साइलेंट जोन होता है, अंदर नहीं कर सकते सर। और गाड़ी को धक्का भी लगाया गया सर, गाड़ी को भी धक्का लगाया गया।
आप गाड़ी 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 तक गाड़ी तक आपकी गाड़ी तक
ऐसा कुछ है तो हम अपनी वीडियो फुटेज देखेंगे।
कोई जांच कराई जा रही है सर इसकी?
जांच कराई जाएगी सर।
अगर अगर वीडियो फुटेज में कोई ऐसी आपत्तिजनक बात होगी तो सब देख करके
नहीं सर, साइलेंस जोन में अगर नारेबाजी करते हैं,
नहीं, साइलेंट जोन कहाँ है कहाँ तक नहीं है मुझे देख लूंगा मैं, क्योंकि मैं अंदर था।
बोलो आपके कार्यालय के भारी नारेबाजी अभी कर रहे हैं, अभी वर्तमान में भी नारेबाजी कर रहे हैं।
अभी भी हो रही।
नहीं, ज्ञापन शांतिपूर्वक था, ज्ञापन देने की प्रक्रिया शांतिपूर्वक थी, लोकतांत्रिक तरीके से। नारेबाजी एक अलग मुद्दा हो सकता है, क्योंकि राजनीतिक पार्टी के लोग नारेबाजी तो करते ही।
ठीक।